बॉलीवुड सेलेब सभी त्योहारों को बड़े धूमधाम से सेलिब्रेट करते हैं। क्रिसमस के मौके पर भी बॉलीवुड के कई सितारे इस त्यौहार का जश्न मनाते हुए नजर आए। रणधीर कपूर, ऋषि कपूर से लेकर रणबीर कपूर, करीना कपूर तक पूरी कपूर फैमिली इस क्रिसमस सेलिब्रेशन में शामिल हुई। कपूर फैमिली की सबसे वरिष्ठ सदस्य नीला देवी भी इस पार्टी में नजर आई। इठहत्तर साल की नीला देवी शम्मी कपूर की पत्नी है। कपूर फैमिली के लिए हर साल क्रिसमस लंच स्वर्गीय शशि कपूर के घर पर होता है और ये कपूर फैमिली की परंपरा बन चुका है। शशि की पत्नी जेनिफर केंडल ने यह ट्रेडिशनल 30 साल पहले शुरू किया था और इस लंच पर पहली बार आलिया भट्ट ने भी अपनी मौजूदगी दर्ज करवाई। आलिया इस दौरान रणबीर कपूर के साथ नजर आई। दोनों ने साथ में लंच भी किया। करिश्मा और करीना के पापा रणधीर कपूर भी पूरी तरीके से क्रिसमस के रंग में रंगे हुए नजर आए। क्रिसमस थीम के मुताबिक उन्होंने लाल रंग की टी शर्ट और ब्लू पैंट जैकेट पहना था। सिर पर सेंटा क्लॉज की कैप भी पहन रखी थी। रणधीर कपूर की पत्नी बबीता ने भी इस मौके के लिए नीले रंग के कॉम्बिनेशन को चुना था। बबीता सत्तर के दशक की मशहूर अभिनेत्री है। अमेरिका से कैंसर का इलाज करवाकर लौटे ऋषि कपूर भी पत्नी नीतू कपूर के साथ पार्टी में पहुंचे। इस दौरान दोनों साथ में काफी खुश नजर आए। ऋषि कपूर और रणधीर कपूर के सबसे छोटे भाई राजीव कपूर भी इस पार्टी में क्रिसमस के रंग में रंगे हुए दिखाई दिए। राजीव शुरुआती दौर में एक दो फिल्मों में नजर आए, उसके बाद से ही उन्होंने फिल्मों से दूरियां बना ली। सैफ अली खान पत्नी करीना कपूर और बेटे तैमूर के साथ पार्टी में शामिल हुए। वहीं करिश्मा कपूर भी अपने बेटे और बेटी के साथ क्रिसमस पार्टी में दिखाई दी। करिश्मा और करीना की बुआ रीमा जैन के बेटे अरमान जैन भी अपनी मंगेतर अनीसा मल्होत्रा के साथ पार्टी में पहुंचे थे। हाल ही में इन दोनों की सगाई हुई है। राज कपूर की बेटी रीमा जैन और मनोज जैन के दो बेटे हैं, अरमान जैन और आदर जैन। आपको बता दें, आलिया भट्ट का भी इस कपूर परिवार की क्रिसमस पार्टी में शामिल होना कहीं ना कहीं रणवीर और उनके रिश्ते को ऑफिशियल मोहर लगाता है। दोनों को हाल ही में कई बार साथ में देखा गया और दोनों की शादी की खबरों को लेकर भी काफी चर्चा है। रणवीर और आलिया पहली बार अयान मुखर्जी की फिल्म ब्रह्मास्त्र में साथ में नजर आने वाले हैं। आपको रणवीर और आलिया की जोड़ी कैसी लगती है, हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। तब तक के लिए और ताज़ा तरीन अपडेट्स के लिए लाइक करें, फॉलो करें, सब्सक्राइब करें gajab khabre.